आपके Aj Fantasy में आज अपन बात करेंगे बांग्लादेश और जिम्बाब्वे के बीच होने वाले सीरीज के पहले टी ट्वेंटी मैच के बारे में। दोस्तों बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए इस सीरीज में बहुत ही अच्छा पैसा विन करने की। क्यों? क्योंकि एक तरफा ये सीरीज रहने वाली है, ज्यादातर मैच यहाँ पे बांग्लादेश की टीम जीतने वाली है और कौन से प्लेयर आएंगे और जिम्बाब्वे की तरफ से कौन से प्लेयर लेने वो काफी ईजी है, सब कुछ वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। देखो मैच खेला जाएगा जरूर अहमद चौधरी स्टेडियम चित्तौड़ग्राम चित्तोग्राम में, ठीक है। यहाँ देखो जो मैच हुए, बांग्लादेश 124 बनाते हैं, ऑल आउट होती है, आयरलैंड की टीम चेंज कर लेती है। सात विकेट पेसर को मिलते हैं, छह विकेट मिलते हैं स्पिनर को। बांग्लादेश 202 बनाती है तीन विकेट के नुकसान पे केवल सत्रह ओवर में, ठीक है। और आयरलैंड की टीम चेंज नहीं कर पाती है, पांच विकेट पेसर को मिलते हैं, सात विकेट मिलते हैं स्पिनर को। डकवर्थ लुईस नियम लगा था हालांकि इसमें, लेकिन ओवर कम ही हुए थे, बाकी बहुत ही अच्छे रन बना दिए थे बांग्लादेश की टीम ने। इससे पहले बांग्लादेश ने यहाँ पे 207 बनाया पांच विकेट के नुकसान पे, जिसको आयरलैंड की टीम चेंज नहीं कर पाती। इसमें भी डकवर्थ लुईस नियम लगता है, नौ ओवर का ये गेम रहता है और बांग्लादेश मैच को विन करता है। नौ विकेट पेसर को मिला, एक विकेट मिला स्पिनर को। इंग्लैंड एक सौ छप्पन छह विकेट पे बांग्लादेश उसे भी चेंज कर रहा है। इंग्लैंड को भी अपने घर पे आ रहा है, छह विकेट पेसर को मिले, चार विकेट मिले स्पिनर को। तो काफी अच्छा वेन्यू आप मान सकते हो बैटिंग के लिए, क्योंकि बांग्लादेश की जो टीम है वो काफी अच्छी है अकॉर्डिंग, यानी कंपेयर करोगे आप जिम्बाब्वे के बराबर जब देखोगे तब, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट रहेंगे प्लेयर आपके लिए बांग्लादेश के, लेकिन जिम्बाब्वे के भी ऐसे प्लेयर हैं, सिकंदर रजा उधर कैप्टन है, बहुत से प्लेयर हैं जो मैच को चेंज कर सकते हैं। उस कंडीशन में क्या आपकी टीम होगी, किस प्रकार से आपको प्लेयर लेने होंगे, बैटर्स स्पिनर्स किस प्रकार से कॉम्बिनेशन बनाना होगा, आगे वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक आपको पूरा ध्यान से देखना है, ठीक है। साथ में वीडियो को आपको लाइक जरूर करना है। यहाँ देखो आप बीस मैच हुए दोनों टीमों के बीच, तेरह बार बांग्लादेश जीती, सात बार जिम्बाब्वे ने भी हराया। तो जिम्बाब्वे ने मैच इनको जरूर हराया, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो मैच पलटवार ये भी कर सकते हैं, हालांकि होम कंडीशन का फायदा बांग्लादेश को मिलेगा। यहाँ देखो बांग्लादेश की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाली है भाई, लिटन दास के साथ ओपन करेगा तंजीम हसन, उसके बाद नजर आएगा सेंटो, टी हृदय, मोहम्मद उल्ला, अफीफ हुसैन, मेहंदी हसन, राशिद हुसैन, टास्किन अहमद, शरीफुल इस्लाम और मोहम्मद सैफुद्दीन आपको खेलता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा ये टीम चेंज ये कर सकती है कि एक बॉलर, अगर ये पेस बॉलर खिलाना चाहेंगे तो टी शाकिब को खिला सकती है, जाकिर अली अफीफ हुसैन की जगह खेल सकता है भाई, जो कि अच्छा फिनिशर रहा है पिछले कुछ दिनों में बांग्लादेश के लिए। तो हो सकता है ये चेंज हो जाए। बाकी मैच रिलेटेड जो भी अपडेट होंगी सारी मैं आपको टेलीग्राम पे बताऊंगा, ठीक है। मेगा ग्रैंड लीग के लिए टीमें बताऊंगा किस प्रकार से आपको लेकर चलनी है, तो टेलीग्राम आप जरूर ज्वाइन कर लें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ Telegram Channel का, तो वहां से आप ज्वाइन जरूर करें। साथ में बहुत अच्छी टीम भी आपको वहां पे मिलेगी। यहाँ देखो लिटन दास को देखो आप छत्तीस, उसके बाद सात जीरो पांच छप्पन तैतीस, लास्ट दो गेम ठीक है, लेकिन उससे पहले कई बार आउट हुआ है, तो आप चांस ले सकते हो। लेकिन सामने जो टीम है उसके पास भी बॉलर अच्छे भाई, नगारवा मुजरबानी अच्छे बॉलर, तो हो सकता है टॉप ऑर्डर में से एक आध प्लेयर इनका भी जल्दी आउट हो सकता है। बाकी बैटिंग पीछे तो अच्छे रन भी यहाँ पे बन सकते हैं।
तंजीम हसन अड़तालीस नोट आउट, बारह छत्तीस दो बयालीस और उनचालीस। भाई ये उभरता हुआ अच्छा प्लेयर है, वर्ल्ड कप भी लेकर जा रही है टीम को, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, ध्यान रखना, जीएल के लिए बहुत ही अच्छा काम आपके लिए कर कर देगा। सेंटो की बात करते हैं, एक सौ अठारह एक विकेट बाईस प्लस जीरो, लास्ट गेम में एक सौ एक, तो सेंटो गजब की फॉर्म में चल रहा है, टीम का कैप्टन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। टी हृदय दस पैंसठ पचपन और अट्ठावन अच्छे रन बनाए। भाई सेंटो को आप कैप्टन भी इस मैच में ट्राई कर लेना, अच्छा प्लेयर है, फास्ट भी खेलता है। मोहम्मद उल्ला को देखो आप सत्यासी नोट आउट अट्ठाईस और पचपन प्लस जीरो, एक्सपीरियंस लेकर आता है, अच्छी बैटिंग करता है। अगर टॉप ऑर्डर से आप प्लेयर को छोड़ रहे हो तो फिर मोहम्मद उल्ला, अफीफ हुसैन दोनों को आप अपनी टीम में ले सकते हो। हो सकता है अफीफ हुसैन की जगह जाकिर अली खेले तो वो भी अच्छा स्पिन सॉरी फिनिशर है। अफीफ हुसैन को देखो उनचालीस एक विकेट चार तिरासी, लेकिन अफीफ हुसैन को इनके अगेंस्ट काफी अच्छा खेलता है अफीफ हुसैन। आगे बताऊंगा मैं head to head record, venue record, सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इंपॉर्टेंट देखो अफीफ हुसैन को कोई नहीं लेकर जा रहा है, तंजीम हसन की तरफ लोगों का कम रुझाव है, ठीक है, टी हृदय की तरफ लोग कम जा रहे हैं, लेकिन ये तीनों ही प्लेयर अच्छे प्लेयर हैं, इनमें से दो प्लेयर आपके लिए काम कर सकते हैं बैट फर्स्ट में और काफी इजी आपके लिए टीम बनाना हो जाएगा। एम मेहंदी हसन की बात करते हैं, मेहंदी हसन मिराज नहीं है, दूसरा मेहंदी हसन है, ठीक है, सोलह रन चार विकेट, अठारह दो विकेट, चौसठ रन दो विकेट, कमाल के फॉर्म में विकेट मारेगा ही मारेगा क्योंकि सामने लेफ्ट बैटर भी नजर आएंगे। राशिद हुसैन की बात करते हैं, एक विकेट दो विकेट तैंतीस एक विकेट उन्नीस प्लस जीरो, भाई ये अच्छा खेला था, लास्ट जो इनकी सीरीज रही थी, ठीक है, अच्छा परफॉर्मेंस था इसका श्रीलंका के अगेंस्ट, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है। Rashid Hossain leg break bowler है, प्लस बैटिंग का भी एडवांटेज देता है, ठीक है। तास्किन अहमद मस्ट पिक प्लेयर है, लेना ही लेना है, दो विकेट दो विकेट तीन विकेट दो विकेट दो विकेट, अच्छी राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करता है, विकेट निकालेगा जरूर। शरीफुल इस्लाम जीरो तीन विकेट जीरो चार विकेट तीन विकेट, तो भाई ये दोनों ही गेंदबाज इंपॉर्टेंट है। और अगर बांग्लादेश पहले बॉलिंग करे तो कैप्टन भी आप शरीफुल इस्लाम को ट्राई कर सकते हो, वॉइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। सैफुद्दीन की वापसी हो रही है, अठारह दो विकेट एक विकेट जीरो एक विकेट, पहले बहुत ही शानदार इंपॉर्टेंट प्लेयर रहा करता था इनके लिए, लेकिन पिछले कुछ टाइम से चोट की वजह से परेशान रहा था। अब इसको मौका मिला है, अच्छी परफॉर्मेंस कर सकता है, बैटिंग भी जानता है थोड़ी बहुत, ठीक है। तंजीम साकिब खेलता है तो इसका फॉर्म अच्छा है, पांच विकेट तीन विकेट एक विकेट दो विकेट तीन विकेट, तो अच्छी फॉर्म से आ रहे हैं प्लेयर इनके, ठीक है। अब बात करते हैं head to head record, venue record. Liton Das को देखो आप दस मैचों में तीन सौ आठ बनाया, अगेंस्ट अड़तीस की एवरेज है, तो इनके अगेंस्ट ठीक खेला है। वेन्यू पे तीस मैचों में आठ सौ पिचहत्तर है, इकतीस की एवरेज, तो बाकी जो बांग्लादेश के जो प्लेयर हैं इनको अच्छा खासा अनुभव वेन्यू पे खेलने का। तंजीम हसन पहली बार खेलेगा जिम्बाब्वे के सामने, वैसे बीच पे चार मैचों में दो सौ चालीस साठ की एवरेज, तो आंकड़े कमाल के हैं। सेंटो पांच मैचों में एक सौ चौवन बनाए, अड़तीस की एवरेज, वेन्यू पे चौबीस मैचों में तीन सौ चौहत्तर सत्रह की एवरेज, यानी वेन्यू पे थोड़ा सा फंसता है सेंटो, तो चाहो तो एक आध टीम में रिस्क ले लेना क्योंकि उधर बॉलर कम नहीं है भाई। नगारवा भी आपको पता है पीएसएल खेलता है और भी आईएलटी टी ट्वेंटी लीग खेलता है, मुजरबानी भी खेलता है, तो अच्छे बॉलर उनको अनुभव है, आउट कर सकते हैं वो। अफीफ हुसैन आठ मैचों में दो सौ पांच रन है, दो विकेट है, चौंतीस की एवरेज है। वेन्यू पे चौबीस मैचों में छह सौ तिरानवे रन, नौ विकेट, पैंतीस की एवरेज। तो वेन्यू पे आंकड़े कमाल के, अगेंस्ट भी ठीक ठाक खेलता है, विकेट भी मारता है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर अफीफ हुसैन आपके लिए रहने वाला है। टी हृदय पहली बार इनके अगेंस्ट खेलेगा, ग्यारह मैचों में दो सौ इकतीस रन, तेईस की एवरेज है। मेहंदी हसन छह मैचों में सैंतीस रन, चार विकेट इनके अगेंस्ट निकाल चुका है। वेन्यू पे अठारह मैचों में तीन सौ आठ रन प्लस ग्यारह विकेट। तो वेन्यू पे विकेट कम मिले, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो आप राशिद हुसैन जो एक्स्ट्रा बैटिंग तो खैर दोनों ही करते हैं, बाकी एक्स्ट्रा बैटर के साथ भी आप जा सकते हो। मोहम्मद उल्ला पंद्रह मैचों में दो सौ इकहत्तर रन, तीन विकेट है। वेन्यू पे उनतीस मैचों में छह सौ इक्कीस, अट्ठाईस की एवरेज। तास्किन अहमद के अगेंस्ट पांच मैचों में चार विकेट है, लेकिन वेन्यू पे सत्ताईस मैचों में चालीस विकेट है। तो इस वेन्यू पे अच्छे विकेट मिलते हैं इसको। सैफुद्दीन के अगेंस्ट सात मैचों में सात विकेट, इसलिए बोल रहा हूँ पहले खूब खेला हुआ प्लेयर है, ठीक है। वेन्यू पे सोलह मैचों में बाईस विकेट है। शरफुल इस्लाम पांच मैचों में छह विकेट, वेन्यू पे नौ मैचों में दस विकेट निकाले हैं। बाकी ताजुल इस्लाम खेलता है तो स्पिनर है, ग्यारह मैचों में तेरह विकेट इसको भी यहाँ पे मिले। अब बात करते हैं जिम्बाब्वे की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। कुंबी के साथ ओपन करेगा क्रैग यूरिन, उसके बाद Barry Bennett, Sean William, Sikandar Raza, Ryan Burl, ये इनका मिडिल ऑर्डर अच्छा है भाई। सी मनाडे, लुक जोंगवे, वेल्टन मस्काजा, मुजरबानी और रिचर्ड नगारवा आपको खेलते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा टीम क्या चेंज करेगी भाई, टीम मुरमानी या एफ अक्रम में से कोई खेल सकता है। बाकी जो भी चेंज होगा, मैच रिलेटेड जो भी अपडेट होगी सब मैं टेलीग्राम पे आपको बता दूंगा, ठीक है। गुम्बी को देख लो, इक्कीस, बयालीस, छह, उनचालीस, बारह और बेहतर अच्छी पारी खेल कर आ रहे हैं, ट्राई कर सकते हो। हालांकि जो जहाँ खेल कर आए वो बात अलग है, लेकिन श्रीलंका के अगेंस्ट जिम्बाब्वे की एक सीरीज हुई थी, उसमें गुम्बी ने एक आध पारी अच्छी खेली थी, तो आप उम्मीद कर सकते हो। हालांकि वो ओडीआई में खेली थी, लेकिन थोड़ा सा संभल कर खेलेगा तो अच्छी पारी खेल सकता है गुम्बी। हो सकता है टीम इसकी जगह टीम मुरमानी जो कि फास्ट खेलता है उसको भी टीम ट्राई कर ले, लेफ्ट बैटर है, ठीक है। क्रैग यूरिन को देखो आप, तीन छब्बीस, तीन अट्ठाईस, अठारह, दस और जीरो। क्रैग यूरिन का फॉर्म नहीं है तो इस बात का आपको फायदा उठाना है। सिलेक्शन आपको नाइन्टी के आसपास दिखेगा, लेकिन आपको चांस जरूर लेना है, लेफ्ट बैटर है, ठीक है। बाकी बेरी बेनेट की बात करते हैं, बारह प्लस जीरो, पैंसठ, जीरो, सत्ताईस। तो भाई इन दो प्लेयर टॉप ऑर्डर में परफॉर्मेंस ठीक है, लेकिन अनुभव नहीं है इन टीमों के अगेंस्ट। बाकी क्रेग इवरिन का फॉर्म नहीं है, तो हो सकता है टॉप ऑर्डर कोलैप्स हो जाए, ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। बाकी चांस भी आपको लेना है क्रेग इवरिन पर, और प्लेयर आप कम से कम अगर दो प्लेयर से ज्यादा तीनों प्लेयर को साथ में यहाँ से मत रखना। सोन विलियम्स अड़तीस एक विकेट, पंद्रह प्लस जीरो, सैंतीस रन, दो विकेट, ये अच्छा प्लेयर है भाई, left batter, left arm orthodox गेंदबाजी भी कर लेता है, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। सिकंदर रजा की बात करते हैं, छह प्लस जीरो, पंद्रह प्लस जीरो, अट्ठाईस, लेकिन आपको पता है आईपीएल भी खेल चुका है इस सीजन, तो खैर अब मौका नहीं मिला था इतना ज्यादा। बाकी अनुभव काफी अच्छा है, अच्छा प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है, इंपॉर्टेंट रहेगा। रियाल बल की बात करते हैं, छप्पन दो विकेट, साठ प्लस जीरो, तैंतीस प्लस जीरो। रियाल बल ने अच्छे रन बनाए हाल ही में, ठीक है, लेफ्ट बैटर है ये भी, तो तीन लेफ्ट बैटर आपको दिखेंगे तो मेहंदी हसन का रोल अच्छा हो सकता है भाई, ठीक है।
शिव मनाडे निन्यानवे अट्ठाईस बयालीस इकतालीस एक, भाई इनका जो कीपर है अच्छा कीपर है, इसको थोड़ा सा ऊपर बैटिंग में प्रमोट करेंगे तो और भी अच्छे रन बनाएगा, अच्छी टीमों के सामने भी रन बना लेता है। लुक जोंगवे पच्चीस रन दो विकेट दो, चौंतीस प्लस जीरो पांच प्लस जीरो। बॉल फर्स्ट में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा लुक जोंगवे, आपके लिए बता रहा हूँ, कई बार बॉल फर्स्ट में मैंने इसको अच्छे विकेट निकालते हुए देखा है। वेल्टन मस्काजा उन्नीस नोट आउट दो विकेट तेईस दो विकेट जीरो जीरो। लास्ट कुछ गेम अच्छे नहीं है लेकिन बैटिंग से थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन कर सकता है। मुजरबानी जीरो दो विकेट दो विकेट एक विकेट एक विकेट। बॉल फर्स्ट में मुजरबानी नगारवा दोनों को आप ले सकते हो, सेकंड में इनमें से एक ले सकते हो। नगारवा एक विकेट चार विकेट एक विकेट जीरो एक विकेट, अच्छे विकेट निकाले नगारवा ने, तो दोनों बॉलर अच्छे हैं इनके, ठीक है। बाकी मुरमानी या फकरम खेलते तो ट्राई कर लेना। अब बात करते हैं इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड की, तो क्रेग इवरी ने नौ मैचों में एक सौ सैंतीस के सत्रह की एवरेज, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा नहीं है, अगेंस्ट भी अच्छा नहीं है, तो चांस जरूर लेना है। सोन विलियम्स पंद्रह मैचों में दो सौ बाईस रन चार विकेट, इसके ठीक आंकड़े। वेन्यू में पांच मैचों में चौवालीस रन दो विकेट, तो रन इसके भी नहीं है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। सिकंदर रजा सोलह मैचों में दो सौ बाईस आठ विकेट, वेन्यू पे आठ मैचों में दो सौ तीन रन एक विकेट चौंतीस की एवरेज। रियाल बल के कुछ खास आंकड़े नहीं, आठ मैचों में चौबीस रन है, वेन्यू पे तीन मैचों में चार रन एक विकेट है। तो देखो जो लोग इनके इन तीनों प्लेयर को लेकर चल रहे हैं उनमें से सोन विलियम्स रियाल बल के आंकड़े इतने अच्छे नहीं है, क्रेग इवरिन के भी नहीं, तो इन तीन हाई परसेंट प्लेयर में से दो प्लेयर छूट सकते हैं, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। किस प्रकार से आगे लेना वो मैं आगे आपको बता दूंगा। लुक जोंगवे के नौ मैचों में एक सौ एक रन दस विकेट, इसलिए बोला लुक जोंगवे जरूर ट्राई कर लेना। वेल्टन मस्काजा के सात मैचों में सात विकेट है, मुजरबानी की चार मैचों में छह विकेट है, नगारवा के चार मैचों में चार विकेट है, तो गेंदबाजी ठीक है इनकी भी। मुरमानी के तीन मैच में सैंतीस है, ए नवाडो के एक मैच में विकेटलेस है, बाकी वेन्यू पे भी विकेटलेस रहा है। बात करते हैं मेगा ग्रैंड लीग के लिए आपको क्या करना है। भाई हाई परसेंट प्लेयर सीधे सीधे लेकर चलोगे तो काम आपका बनेगा नहीं, क्योंकि आपको पता है लोअर सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, खास करके अभी तो सीरीज की शुरुआत है तो काफी प्लेयर यानी एक तरफा लोग फिक्स ग्यारह प्लेयर की तरफ भागेंगे और फिक्स ग्यारह प्लेयर आपको लोअर सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर या दस प्लेयर ऐसे मिलेंगे जिनकी तरफ कोई नहीं जा रहा, लेकिन उनका रोल तो बनेगा। मैंने बता दिया देखो कितने प्लेयर तो आउट ऑफ फॉर्म है इनके, ठीक है, तो वो फ्लॉप जा सकते हैं, ठीक है। सामने टीम भी ठीक है, बॉलिंग भी ठीक है, बाकी देखो बैटिंग भी अच्छी हो सकती है, वो हो सकती है बांग्लादेश की तरफ से, इनकी तरफ से होगी तो सिकंदर रजा और सोन विलियम्स टिकेंगे भाई क्रीज पे, ठीक है, जो दोनों ही अनुभवी प्लेयर। लेकिन उसके बीच आपको टीमों में प्लेयर ये कैसे लेने हैं, ये बात समझना आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखो अगर बांग्लादेश की टीम पहले बॉलिंग करने आ रही है तो सीधी सी बात है सैफुद्दीन को अपनी टीम में रखना, ठीक है। फिर आप टी हृदय को चाहो तो ट्राई कर लेना, बाकी इधर से बेरी बेनेट या लुक जोंगवे में से एक प्लेयर ट्राई कर लेना। क्यों? क्योंकि ये थोड़ा बहुत बैटिंग का बैकअप देंगे आपको प्लेयर, ठीक है। तो दो या तीन प्लेयर आप ले सकते हो। जिम्बाब्वे पहले बॉलिंग करें तो वेल्टन मस्काजा लुक जोंगवे इन दोनों में से एक प्लेयर लेना और फिर आप टी हृदय को अपनी टीम में ट्राई करना, राशिद हुसैन और सैफुद्दीन में से एक प्लेयर को ट्राई करना, यानी तीन प्लेयर कम से कम लेना, बाकी आप चार प्लेयर भी यहाँ से ले सकते हो, ठीक है। आप चाहो तो राशिद हुसैन को ना लेकर अफीफ हुसैन को भी अपनी टीम में ले सकते हो, वो भी अच्छा प्लेयर है। देखो रोल कई बार टीम रोल अलग से डिसाइड कर देती है, उस चक्कर में प्लेयर छूट जाता है। बाकी जो मैं आपको प्लेयर बता दूं, ट्रंप प्लेयर लगभग काफी अच्छे आपके लिए तीन या चार प्लेयर आपको इन्हीं प्लेयर में से मिल जाने, ठीक है। अब सीवीसी कैसे रखना है, प्लेयर को कॉम्बिनेशन में किस प्रकार से रखना है ये देख लो, और वीडियो को आप जरूर लाइक कर दो। यहाँ देखो लिटन दास, जेलोड गुम्बी, सेंटो टी हृदय, बेरी बेनेट, मोहम्मदुल्लाह, तंजीम हसन, दोनों टीमों में अलग अलग प्लेयर लिए। यहाँ मैंने भाई हाई चांस लिया, आपको क्या करना है कि यहाँ पे आप रख सकते हो टी हृदय या फिर सेंटो को। यहाँ मैंने सेंटो पे चांस लिया है, लिटन दास पे लिया, जिन पे कोई नहीं ले रहा है, ठीक है। यहाँ मैंने इनके दोनों बॉलर रखे हैं। तो भाई जीएल में कई बार ऐसा फॉर्मूला काम करता है, कई बार ऐसा होता है कि वो चल जाएंगे तो ये टीम किसी काम की भी नहीं रहेगी, ठीक है। लेकिन देखो रिस्क तो आपको उठाना ही होगा, अगर इतने लोगों को कॉम्पिटिशन में आपको एक करोड़ रुपए जीतना है तो थोड़ा बहुत रिस्क, थोड़ा बहुत यूनिक कॉम्बिनेशन आपको बनाना होगा, वो मैं आपको बताता हूँ, कॉम्बिनेशन बनाना मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। सिकंदर रजा, सोन विलियम्स और मेहंदी हसन को लिया, यहाँ सिकंदर रजा को लिया, क्रेग इवरिन, सोन विलियम्स दोनों को छोड़ दिया, एक जगह क्रेग इवरिन को छोड़ दिया, आप चाहो तो क्रेग इवरिन को रख लेना बेरी बेनेट की जगह, ठीक है। मेहंदी हसन, राशिद हुसैन को रखा है, टास्किन अहमद, मुजरबानी, शरीफुल इस्लाम, नगारवा और लुक जोंगवे। भाई जिम्बाब्वे पहले बॉलिंग करेगी तो मैं लुक जोंगवे को भी रखूंगा, ठीक है। तंजीम हसन पे भी चांस मैंने लिया है, ठीक है। यहाँ टास्किन, शरीफुल, नगारवा, मोहम्मद सैफुद्दीन, ये बांग्लादेश पहले बॉलिंग करते हैं तो ये कॉम्बिनेशन के साथ मैं जा सकता हूँ, एक आध चेंज कर सकता हूँ बैटिंग में, हो सकता है यार बॉल को ट्राई कर लूँ, ठीक है। इस प्रकार से चेंज आप भी कर सकते हो, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं। अगर जिम्बाब्वे की टीम पहले बॉलिंग करने आती है उस कंडीशन में बांग्लादेश की बैटिंग में जो बड़ी पारी खेल सकता है वो है सेंटो, जिसको आप कैप्टन कर सकते हो। भाई बॉलिंग में टास्किन अच्छा चल रहा है, मेहंदी हसन को आप जरूर ट्राई कर लेना क्योंकि अच्छा बॉलर है, अच्छे विकेट निकालता है, थोड़े बहुत रन भी कर देगा, ठीक है। बाकी सिकंदर रजा इनकी तरफ से अच्छा ऑप्शन है और सोन विलियम्स इनकी तरफ से ये अच्छे ऑप्शन है। भाई बॉलिंग में वीसी कर सकते हो आप नगारो या मुजरबानी को बॉल फर्स्ट में, और ये पहले बॉलिंग करे तो भाई कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, शरीफुल इस्लाम को वीसी भी ट्राई कर सकते हो, टास्किन अहमद, दोनों प्लेयर अच्छे हैं, दोनों अच्छे विकेट मारते हैं। तो इस प्रकार से आपको टीम बनानी है। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।